माँ लक्ष्मी जी का शुभ आशीर्वाद। 17 जुलाई 2020 कुंभ राशि धन और खुशियों से भर जाएगी झोली। दोस्तों, हम सभी के जीवन में आर्थिक रूप से जुड़ी कभी ना कभी समस्याएँ आती रहती हैं। हम सभी चाहते हैं कि हमें अपने जीवन में कभी भी आर्थिक रूप से परेशान ना होना पड़े। हम सभी यह चाहते हैं कि हमें सभी प्रकार के भौतिक सुख मिले, जिससे हमें अपने जीवन में किसी भी प्रकार का कष्ट ना हो। लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है। सभी को अपने जीवन में कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जिसमें से कुछ परेशानियाँ आर्थिक रूप से जुड़ी होती हैं। ऐसे में आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। 17 जुलाई को कुंभ राशि वालों को माँ लक्ष्मी जी का शुभ आशीर्वाद मिलने वाला है, जिसके चलते कुंभ राशि वालों की झोली धन और खुशियों से भरने वाली है। आप खुद के कार्यों को पूरा करने में सफल होंगे। किसी खास व्यक्ति से फोन पर बात होगी जो आगे चलकर आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होगी। आपके दाम्पत्य संबंधों में सौहार्द बना रहेगा। आपको करियर से संबंधित नए अवसर प्राप्त होंगे। पैसों के सिलसिले में थोड़ा सोच समझकर फैसला लेना बेहतर होगा। अपने कार्यों की योजनाओं में आप बदलाव करेंगे। जीवन साथी आपकी हर बात समझने की कोशिश करेंगे, साथ ही वो किसी काम में आपसे सलाह भी ले सकते हैं। दोस्तों, ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अभी लाइक करें और माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी जी लिखना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कुंभ राशि की सामान्य राशिफल के बारे में। दैनिक जीवन के शोर से बचें और प्रकृति का मजा लें। आप आंतरिक शांति की तलाश के लिए ध्यान करने के मूड में हैं। आपकी माँ या माँ की जैसी किसी स्त्री को आपकी देखभाल की आवश्यकता होगी। घरेलू चिंताओं में भाग लेने से जीवन के सभी पहलुओं में सुधार आएगा। आज का दिन आध्यात्मिक रूप से बेहद प्रबल है, इसलिए आज अपने दिमाग की जगह दिल की सुने। किसी की मदद करना सबसे बेहतरीन चीज है, इससे संतुष्टि और अनुभव प्राप्त होता है। आज असफल होने की संभावना बहुत ही कम है। जीवन में की गई सबसे बड़ी गलती ही आपको विजयी बनाने में मदद करती है। दोस्तों, अब बात करते हैं कुछ ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में। आपको अपनी सेहत पर विशेष ध्यान रखना होगा। मौसम में बदलाव होने की वजह से सेहत में गिरावट हो सकती है। आप बाहर के खानपान से दूर रहें। धन के लेन देन में आपको सावधानी बरतने की जरूरत है। काम के सिलसिले में आपको अचानक किसी यात्रा पर जाना पड़ेगा। आपको अपने गुस्से पर काबू रखने की जरूरत है, अन्यथा आपका बना बनाया काम बिगड़ सकता है। गृहस्थ जीवन में कुछ चुनौतियां उत्पन्न हो सकती हैं। घर परिवार का माहौल खुशनुमा बना रहेगा। आप अपनी लव लाइफ बेहतर तरीके से व्यतीत करने वाले हैं। आप अपने दिल की बात अपने पार्टनर को समझाने में सफल होंगे।
आप कुछ नया कार्य करने का सोच विचार कर सकते हैं, परंतु कोई भी कदम उठाने से पहले आपको अनुभवी लोगों की सलाह लेनी होगी। आप अपने कुछ रुके हुए कार्य को पूरा करने के लिए मित्रों की सहायता ले सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की धन राशिफल के बारे में। बिल्डर्स, इमारतों या साइटों से जुड़े हुए लोग अपने चारों तरफ सकारात्मक माहौल की वजह से आज उत्साहित रहेंगे। केयर टेकर या माँ की तरह कोई स्त्री आपके करियर की ग्रोथ में आपकी मदद कर सकती है। जुआ, शेयर या लॉटरी आदि गलत आदतों से बचें। स्थिरता और शांति दोनों आज आपको आकर्षित करेंगे। आज आप जो भी करेंगे उनमें आपको सफलता ही प्राप्त होगी। आध्यात्मिक विचार भी आपके दिन को एक नई दिशा दे सकती है। रहस्य और सरप्राइज जिंदगी की सबसे सुंदर चीज है। याद रखें, भीड़ से कुछ अलग करने वाला ही अपनी पहचान बनाता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की करियर राशिफल के बारे में। आज आपको कोई बढ़िया विचार सूझ सकता है जो कि भविष्य में आपको धन लाभ दिलाएगा। अपने विचारों में रचनात्मक लाएं और न जाने आपका कौन सा विचार आपके काम आ जाए। सोच समझकर ही कोई योजना बनाएं और उस पर आज ही काम शुरू कर दें। इससे लंबे समय तक आपको लाभ मिलेगा। आप पूरा प्रयास करेंगे कि आपके कार्यालय में सब ठीक-ठाक चलता रहे। अपने सहकर्मियों और कर्मचारियों को उत्साहित करने के तरीके ढूंढें। आपको थोड़ा रचनात्मक होना होगा क्योंकि कार्यालय के लोगों में थोड़ा आलसीपन आ गया है। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की लव लाइफ के बारे में। आज आप अधिकतर समय माँ के साथ या घर पर व्यतीत करेंगे। अपने पार्टनर की उपेक्षा न करें क्योंकि यह रिश्ता ही उसके लिए सब कुछ है और वो आपके लिए कुछ भी कर सकता है। घरेलू मामले, याददाश्त में कमी या पिता पर आई समस्याएं आपको बेचैन कर सकती हैं। आज आप किसी खास व्यक्ति के करिश्मा, शक्ति और सकारात्मक से प्रभावित हो सकते हैं। अपने दिल की बातों को शेयर करें और इसके बाद परिणाम देखें। आपका प्यार आपसे पूरी तरह से प्रभावित है। उन्हें लुभाने के लिए आपका चार्म ही बहुत है, तो चाहत के इन लम्हों को एंजॉय करें। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की स्वास्थ्य राशिफल के बारे में। आज आपको अपने परिवार के साथ व्यायाम करने के नए रास्ते खोजने होंगे। आज आप सभी को बाहर जाकर व्यायाम करने की जरूरत है और इसमें आपको मजा भी आएगा। एक साथ व्यायाम करने में अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इसे आप लंबे समय तक कर सकते हैं। आज इस काम के लिए सब आपकी सराहना करेंगे। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं कुछ ऐसी गलतियों के बारे में, अगर आप उसे करते हैं तो उम्र भर आप कंगाल बने रहते हैं। दोस्तों, जीवन में यदि कोई चीज सबसे ज्यादा महत्व रखती है तो वह है धन, जिसके बिना किसी भी व्यक्ति के लिए जीवन व्यापन कर पाना मुश्किल होता है।
बिना धन के आप ना ही किसी की मदद कर सकते हैं और ना ही कोई आपकी मदद कर सकता है। हर व्यक्ति अपने जीवन को सुखमय बनाने के लिए इसके पीछे पड़ा जाता है, कड़ी मेहनत कर इसे कमाता है और इकट्ठा करता है ताकि भविष्य में सही समय आने पर इसका सही उपयोग किया जा सके। जहां कई व्यक्ति दिन रात धन अर्जित करने के लिए बहुत कठिन परिश्रम करता है, लेकिन इन सब के बावजूद भी कई बार असफलता ही मिलती है। तो हो सकता है आप इन गलतियों में से कोई भी गलती करने के आदी हो, क्योंकि ये गलतियां आपके विकास में बाधा उत्पन्न करती हैं। आपको इन गलतियों को जरूर ध्यान में रखना चाहिए जिनसे आप मेहनत के ही फलस्वरूप परिणाम पा सके। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको अपने जीवन में धन से जुड़ी परेशानियों का सामना परस्पर करना पड़ता है तो इसका कारण दैनिक दिनचर्या की जिंदगी में की गई कुछ गलतियां हो सकती हैं। शास्त्रों में हमारी समस्याओं से जुड़े कई परेशानियों का निवारण है, जिन्हें हम अपनाकर अपना जीवन मंगलमय और बहुत ही सुखद और इसके साथ ही कई विपत्तियों व कई विकारों से बच सकते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं शास्त्रों के अनुसार पैसा और संपत्ति बढ़ाने, ठहरने व आर्थिक लाभ के कुछ ऐसे अचूक उपाय जिसे आप अपनाकर सफलता को अपनी कदमों में रख सकते हैं। यदि आप अपने जीवन में ये बदलाव करते हैं तो लक्ष्मी जी आप पर सदैव ही प्रसन्न रहेगी। तो चलिए जानते हैं उन नौ गलतियों के बारे में। जिन घरों में प्रतिदिन शंख और घंटियों की ध्वनि नहीं होती है और इसके साथ ही देवी देवताओं की नियमित पूजा भी नहीं होती है तो वहां मां लक्ष्मी का वास कभी भी नहीं होता है। इसके अलावा जिन घरों में पितृपक्ष में पितरों का श्राद्ध नहीं किया जाता है वहां भी मां लक्ष्मी नहीं रुकती है और इस कारण से पितर भी नाराज होते हैं, जिसके चलते घर पर हमेशा धन से संबंधित परेशानियां चलती रहती हैं। कई लोगों को देखा गया है कि वे सूर्यास्त होने के बाद झाड़ू लगाते हैं। आपको यह बता दें कि ऐसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ऐसे जगहों पर शास्त्रों के मुताबिक माता लक्ष्मी जी कभी भी वास नहीं करती हैं, इसलिए शाम के वक्त भूलकर भी झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। इसके साथ ही माता लक्ष्मी कभी भी उस घर में विराजमान नहीं होती हैं जिस घर के सदस्यों को नाखूनों को चबाने की आदत होती है, इसलिए कभी भी नाखूनों को चबाना नहीं चाहिए। घर की महिलाएं अक्सर दिन भर काम कर थक कर रात के अक्सर जूठे बर्तन को घर में वैसे ही रख देती हैं और सुबह वक्त मिलने पर उन बर्तनों को साफ करती हैं। कृपया आप अपनी इन आदतों को भी बदल लें, क्योंकि ऐसा करने से घर में लक्ष्मी नहीं ठहरती है और आर्थिक तंगी भी बनी रहती है।
इसके साथ ही शास्त्रों अनुसार सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच स्त्री पुरुष को समागम नहीं करना चाहिए। जहां दिन के समय स्त्री पुरुष समागम करते हैं, वहां लक्ष्मी का वास कभी भी नहीं होता है। कई व्यक्ति रात में बिना हाथ पैर धोए बिस्तर पर सो जाते हैं, लेकिन ऐसा करना धन के लिए अच्छा शगुन नहीं माना गया है। जिन घरों में पूजा का दीपक फूंककर या मारकर बुझाया जाता है, वहां भी लक्ष्मी नहीं विराज करती। यदि आप टूटी हुई कंघी से बाल संवारते हैं तो ऐसा करना भी धन की दृष्टि से बहुत ही अपशकुन है। तो दोस्तों, यह थे कुछ नौ गलतियां। अगर आप इन्हें दोहराते हो तो आप भी कंगाल बन सकते हो। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।